Welcome to my channel. उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम बनाएंगे चिकन कॉर्न सूप। चिकन कॉर्न सूप बनाने के लिए सबसे पहले यखनी तैयार करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब एक पैन ले लेंगे। चूल्हे को ऑन कर लिया है। इसमें पानी शामिल करेंगे। चिकन हड्डियों समेत शामिल करेंगे ताकि इसकी यखनी अच्छी बन के तैयार हो जाए। लहसुन अदरक का पेस्ट शामिल करेंगे और इसे 10 से 15 मिनट के लिए हम उबाल लेंगे। चिकन उबल कर तैयार हो चुका है। अब इसे हम निकाल लेंगे और इसे ठंडा करके क्रम्बल कर लेंगे। बाकी चिकन के यखनी में हम क्रम्बल किया हुआ चिकन शामिल कर देंगे और इसे अच्छी तरह पका लेंगे। नमक शामिल करेंगे। काली मिर्च शामिल करेंगे। अब मेरे पास ये उबले हुए मकई के दाने हैं, ये शामिल करेंगे।
ये मेरे पास कॉर्नफ्लावर था, इसे मैंने थोड़े से पानी में मिक्स कर लिया है। अब इसको थोड़ा थोड़ा करके शामिल करेंगे और साथ साथ चम्मच हिलाते जाएंगे ताकि इसके अंदर गुठलियाँ ना बने। ये शामिल करके अब इसको थिक होने तक इसी तरह चम्मच हिलाएंगे, थोड़ी सी आंच को तेज़ कर देंगे। ये थिक हो चुका है, इसकी थिकनेस देख लें, हमें इतनी थिकनेस चाहिए। अब इसमें सिरका शामिल करेंगे और फिर थोड़ा सा पका लेंगे। अब इसमें अंडे शामिल करेंगे। आप चाहें तो जर्दी स्किप कर सकते हैं, लेकिन इसमें हम ऐसे ही इसको शामिल करेंगे इन अंडों को। थोड़ा थोड़ा करके शामिल करेंगे और साथ साथ चम्मच हिलाते जाएंगे। अंडे शामिल करने के बाद तीन से चार मिनट अच्छी तरह पका लेंगे। चिकन कॉर्न सूप बनकर तैयार हो चुका है। अब हमने इसको डिश आउट कर दिया है। अब इस पे गार्निश करेंगे। ये रेड चिली सॉस है, इसे मैंने घर पे ही तैयार किया है। सिरका लेंगे चार टेबल स्पून और इसमें रेड चिली सॉस एक एक चाय का चम्मच शामिल कर देंगे। ये गार्निश करेंगे। ये सोया सॉस है, ये एक चाय का चम्मच शामिल करेंगे।
और ये ग्रीन चिली सॉस है। ये भी चार टेबल स्पून सिरका लिया है, उसमें बारीक कटी हुई सब्ज़ मिर्चें शामिल करके तैयार कर लिया है। इसे गार्निश करेंगे। और अब काली मिर्ची थोड़ी सी शामिल करेंगे। ये हमारा मज़ेदार चिकन कॉर्न सूप बनकर तैयार हो चुका है। अगर मेरी आज की ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन प्रेस करें। मेरी वीडियो को एंड तक देखें। अपना ख्याल रखिएगा। Thank you.